Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए। इस टेस्ट में हम प्रैक्टिस करेंगे जनरल साइंस के प्रश्नों पर, ठीक है। जनरल साइंस के प्रश्न 20 से 22 25 तक आते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज दोनों के दोनों टेस्ट हो गए स्टैटिक जीके के। मॉर्निंग में भी 15 प्रश्न और 15 प्रश्न, ये 30 प्रश्नों की हम प्रैक्टिस कर रहे हैं आज। तो क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पीपीएलओ पीपीएलओ के आकार को इंगित करता है, यानी प्लेयूरो निमोनिया जैसे जीव? लगभग 20 माइक्रॉन, लगभग 5 माइक्रॉन, लगभग 0.1 माइक्रॉन, लगभग 10 माइक्रॉन। देखिए इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लगभग 0.1 माइक्रॉन। तो पीपीएलओ यह प्ले यूरो निमोनिया जैसे जीवों के लिए हैं। इन्हें माइकोप्लाज्मा के रूप में भी जाना जाता है और ये सबसे छोटे और सरल स्वतंत्र जीव हैं। एसएससी और रेलवे में बहुत बार प्रश्न पूछा गया, सबसे छोटा जीव कौन है? माइकोप्लाज्मा। और ये सामान्य तौर पर 0.1 माइक्रॉन आकार के होते हैं, जो बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। उन्नीस सौ पचासी में Robert F Curl, Harold W Kroto और रिचर्ड ई स्माले द्वारा कार्बन का कौन सा अपरूप खोजा गया था? फुलरेन, ग्राफीन, कार्बोफीन या lonsdaleite? Harold W Kroto, Richard E Smalley, Robert F Curl के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में कार्बन का फुलरेन अपरूप खोजा गया था। ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। देखिए फुलरेन उन्नीस सौ पचासी में 1985 में Robert F Curl, Harold W Kroto, Richard E Smalley द्वारा खोजा गया था और इस खोज के लिए इन्हें उन्नीस सौ छियानवे में रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसकी संरचना जो है वो फुटबॉल की तरह बंद होती है और बकमिंस्टर फुलरेन नामक एक विशिष्ट फुलरेन में 60 कार्बन परमाणु होते हैं। ये सब कार्बन के अपरूप हैं। हीरा हो गया, ग्रेफाइट हो गया, फुलरेन हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। कई बार एग्जाम से पूछा गया प्रश्न है, कार्बन के प्रसिद्ध रूप कौन से हैं? रूप या अपरूप? हीरा, graphite, aluminium, iron, silicon, oxygen, calcium, magnesium. तो कार्बन के जो प्रसिद्ध रूप हैं वो हैं हीरा और ग्रेफाइट। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। पृथ्वी पर मौजूद सबसे प्राकृतिक कठोर पदार्थ है हीरा। देखिए कार्बन अपनी संयोजकता के कारण कई अपरूप बनाने में सक्षम है। यह एक ही तत्व के विभिन्न रूप हैं जो एक ही भौतिक अवस्था में है। कार्बन के प्रसिद्ध रूप हैं हीरा और ग्रेफाइट। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। पृथ्वी पर ज्ञात सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन सा है? स्टील, ग्रेफाइट, एल्यूमिनियम, हीरा। हीरा है इसका आंसर।
देखिए, हीरा जो है पृथ्वी के भीतर उच्च तापमान और उच्च दबाव की स्थितियों में बनता है। लगभग उच्च तापमान कितना? 1500 डिग्री सेल्सियस। और दबाव कितना? सत्तर हज़ार वायुमंडलीय दबाव। और हीरे के क्रिस्टल में प्रत्येक कार्बन परमाणु चार अन्य कार्बन परमाणुओं से चतुष्फलकीय संरचना से सहसंयोजक बंधों के द्वारा जुड़ा होता है। यह एक तीन आयामी व्यवस्था में परिणत होता है। तीन आयामी या त्रिआयामी एक ही बात है। सहसंयोजक रूप से बंधे कार्बन परमाणुओं का त्रिआयामी नेटवर्क हीरे को एक कठोर संरचना प्रदान करता है। इसकी कठोरता हीरे को एक बहुत कठोर पदार्थ बनाती है। यह ज्ञात सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है हीरा। अगला प्रश्न ग्रेफाइट से रिलेटेड। ग्रेफाइट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ग्रेफाइट नरम, काला और फिसलन वाला ठोस है। इसमें एक धात्विक चमक होती है। यह एक अच्छा विद्युत और ऊष्मा का सुचालक भी है। यह विद्युत और ऊष्मा का कुचालक है। देखिए अब बी और ए और बी तो फिर साइड हट गए। जब सी और डी वाले स्टेटमेंट एक दूसरे के पूरक हो रहे हैं, एक दूसरे के विपरीत बात करें, तो या तो सी इसका आंसर होगा या डी होगा। मतलब या तो सी वाला स्टेटमेंट गलत होगा या डी वाला होगा, तो ए और बी तो वैसे ही सही हो गए। डी वाला स्टेटमेंट है, यह विद्युत और ऊष्मा का कुचालक है, यानी bad conductor of heat and electricity. नहीं, ये गुड कंडक्टर है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का ग्रेफाइट। तो यहाँ जो गलत कथन है वो डी है, डी आंसर होगा अपना, क्योंकि गलत बताना अपने को। देखिए ग्रेफाइट हीरे के विपरीत नरम, काला और फिसलन वाला ठोस है। इसमें एक धात्विक चमक होती है। यह एक अच्छा विद्युत और ऊष्मा का सुचालक है। सुचालक यानी good conductor of heat and electricity. Question number six पर आ जाइए। नाक और गले के श्लेष्मा झिल्ली को आमतौर पर प्रभावित करने वाला एक गंभीर संक्रामक जीवाणु संक्रमण कौन सा है? डिप्थीरिया, क्लेमाइडिया, सिगेलोसिस या फिर मेनिंगोकोकल। ये देखिए आपके मुंह में साइड में गले के इधर उधर ये हो जाता है घाव जैसा, ठीक है, डिप्थीरिया के कारण होता है ये, ठीक है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी, जो कि एक बैक्टीरिया है। देखिए डिप्थीरिया एक गंभीर संक्र जीवाणु संक्रमण है जो नाक और गले के श्लेष्मा झिल्ली को प्रभावित करता है। व्यापक टीकाकरण ने विकसित देशों में डिप्थीरिया को बेहद दुर्लभ बना दिया है, लेकिन यह उन क्षेत्रों में चिंता का विषय बना हुआ है जहां स्वास्थ्य सेवा और टीकाकरण की पहुंच सीमित है या कम है। डिप्थीरिया रोग कोरिनो कोरिने बैक्टीरियम डिप्थीरिया नामक नाम के बैक्टीरिया के कारण होता है। अलग से इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकता है इस पर। कोरिने बैक्टीरियम डिप्थीरिया नाम के बैक्टीरिया के कारण होता है डिप्थीरिया रोग।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आइए। सेवनटीन एट्टी नाइन में रसायन विज्ञान में एंटोनी लॉरेंट लेवोजिए का सबसे महत्वपूर्ण योगदान क्या था? सत्रह सौ नवासी में रसायन विज्ञान में एंटोनी लॉरेंट लेवोजिए का सबसे महत्वपूर्ण योगदान कौन सा है इनमें? द्रव्यमान संरक्षण का नियम या ऊर्जा संरक्षण का नियम, निश्चित अनुपात का नियम, बहु अनुपात का नियम? या तो इसका आंसर ए है या इसका आंसर डी है। ऊर्जा संरक्षण का नियम नहीं है, इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए द्रव्यमान संरक्षण का नियम। सत्रह सौ नवासी में एंटोनी लॉरेंट लावोजिए का रसायन विज्ञान में सबसे महत्वपूर्ण योगदान उनकी पुस्तक का प्रकाशन था। रसायन विज्ञान का प्राथमिक ग्रंथ जिसने द्रव्यमान संरक्षण का नियम स्थापित किया तथा ज्ञात तत्वों की पहली आधुनिक सूची तैयार की। चलिए क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। राइबोसोम निम्नलिखित में से किसके लिए कार्यस्थल है? प्रकाश संश्लेषण, प्रोटीन संश्लेषण, वसा संश्लेषण, श्वसन। इंपॉर्टेंट एग्जाम में जिसमें जनरल साइंस से प्रश्न पूछे जाते हैं, राइबोसोम के ऊपर प्रश्न बनते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के ऊपर प्रश्न बनते हैं। इसका answer option number B, protein संश्लेषण के लिए। स्कूल में पढ़ा होगा आपने, राइबोसोम कितने प्रकार के? दो प्रकार के, सत्तर एस प्रकार के, अस्सी एस प्रकार के। देखिए राइबोसोम जो है कोशिका द्रव्य में उपस्थित झिल्लीदार दानेदार संरचनाएँ हैं। इन्हें पहली बार एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा उन्नीस सौ तिरपन में जॉर्ज पैलाडे, ये वैज्ञानिक का नाम याद रखिएगा, इनके द्वारा सघन कणों के रूप में देखा गया था। राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण के लिए कार्यस्थल हैं। इन्हें इसलिए इन्हें कोशिका का प्रोटीन कारखाना भी कहा जाता है। और कोशिका का पावर हाउस किसको कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को। वो सवाल बड़ा पूछा गया एग्जाम में। राइबोसोम दो प्रकार के, ठीक है, यूकैरियोटिक राइबोसोम यानी अस्सी एस प्रकार के और प्रोकैरियोटिक राइबोसोम यानी सत्तर एस प्रकार के। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। प्रकाश संश्लेषण के संदर्भ में सही है। यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा केवल हरे पौधे, केवल लगा दिया, केवल हरे पौधे सूर्य के प्रकाश का उपयोग कार्बन डाइऑक्साइड और जल से पोषक तत्वों को संश्लेषित करने के लिए करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में ऑक्सीजन अवशोषित की जाती है, अवशोषित थोड़ी की जाती है, मुक्त की जाती है, रिलीज की जाती है। गलत है दूसरा स्टेटमेंट और पहला भी गलत है। केवल हरे पौधे नहीं, कुछ जीव भी हैं जैसे कि साइनोबैक्टीरिया जो प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। दोनों के दोनों गलत हैं, कोई भी आंसर नहीं है इसमें, डी है इसका आंसर। तो प्रकाश संश्लेषण इंग्लिश में बोलते हैं इसको फोटोसिंथेसिस। यह वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हरे पौधे और कुछ अन्य जीव, ठीक है, सूर्य के प्रकाश का उपयोग करके कार्बन डाइऑक्साइड और जल से पोषक तत्वों को संश्लेषित करने के लिए करते हैं। इस प्रक्रिया में ये क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल और सूर्य के प्रकाश का उपयोग करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, मुक्त करते हैं, अवशोषित नहीं करते उसको। और कोशिका द्रव्य में जो वसा अम्ल है, कोशिका द्रव्य में वसा अम्ल का संश्लेषण होता है।
क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। प्रकाश तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती हैं? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रकाश तरंगे होती हैं अनु अनुप्रस्थ तरंगे। और यही आ जाता ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे होती हैं? वो हो जाती हैं अनुदैर्ध्य तरंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ये पूछा ही जाता है एग्जाम्स में, तो ए है इसका आंसर। देखिए तरंग का मतलब वह विक्षोभ जो ऊर्जा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित करता है तरंग कहलाता है। मुख्य रूप से तरंगे कितने प्रकार की? दो प्रकार की, अनुप्रस्थ तरंगे, अनुदैर्ध्य तरंगे। अनुप्रस्थ तरंगे वह तरंग जिसमें कणों की गति ऊर्जा की गति के लिए समकोण पर होती है, अनुप्रस्थ तरंग कहलाती है। जैसे प्रकाश जो है वो अनुप्रस्थ तरंग का एक उदाहरण है। अनुदैर्ध्य तरंग वह तरंग जिसमें कणों की गति ऊष्मा की गति के समानांतर होती है, अनुदैर्ध्य तरंग कहलाती है। ध्वनि जो है, ध्वनि साउंड, ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। तो प्रकाश हो गई अनुप्रस्थ तरंग, ध्वनि हो गई अनुदैर्ध्य तरंग। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई कई बार एग्जाम्स में पूछा गया, एसएससी में पूछा गया, बैंक में पूछा गया, स्टेट पीसीएस में पूछा गया, ठीक है, रेलवेज के एग्जाम में पूछा गया, पूछे ही जाते रहते हैं ये, कौन सी अनुदैर्ध्य है, कौन सी अनुप्रस्थ है। देखिए प्रकाश तरंग एक अनुप्रस्थ तरंग है क्योंकि इसके घटक इसके संचरण की दिशा के लंबवत कंपन करते हैं, तो विकल्प ए आंसर हो जाएगा जिसमें लिखा अनुप्रस्थ तरंग प्रकाश। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। गतिमान बस में, चलती हुई बस में एक यात्री को आगे की ओर धक्का लगता है जब बस अचानक रुक जाती है। इसकी व्याख्या किसके द्वारा की जा सकती है? न्यूटन के पहले नियम से, न्यूटन के दूसरे नियम से, न्यूटन के तीसरे नियम से, संवेग के संरक्षण सिद्धांत के द्वारा। देखिए फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन है ये, न्यूटन का पहला नियम ही है। यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वो विराम अवस्था में बनी रहेगी, यदि कोई गतिमान अवस्था में है तो गतिमान अवस्था में बनी रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य या विपरीत बल ना लगा दिया जाए। तो न्यूटन के पहले नियम के अनुसार यदि एक पिंड या पदार्थ विराम अवस्था या एक सीधी रेखा में एक स्थिर गति से आगे बढ़ रहा है, यह विराम अवस्था या स्थिर गति से एक सीधी रेखा में चलता रहेगा जब तक कि कोई बाह्य बल इस पर काम ना किया जाए। इस परिकल्पना को जड़त्व के नियम के रूप में जाना जाता है। पढ़ा तो होगा आपने स्कूल में। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पादप जो होते हैं ना, पादप यानी प्लांट सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा, सूर्य के प्रकाश से प्राप्त ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते हैं। पादपों में पर्णहरिम होता है, पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती। केवल एक सही है, केवल एक और दो सही है, केवल एक और तीन सही है, सारे के सारे सही हैं, तीनों के तीनों। देखिए पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति तो होती है ना, सेलुलोज से बनी कोशिका भित्ति होती है, गलत है ये वाला। बाकी पादपों में पर्णहरिम होता है, पहला भी सही है, केवल पहला और दूसरा सही है, तीसरा सही नहीं है यहाँ पर। तो तीन से कितने एलिमिनेट होते, सारे तो नहीं हो पाते, दो एलिमिनेट हो पाते।
तो प्रकाश संश्लेषण ही है फोटोसिंथेसिस। पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है, ठीक है, पर्णहरिम भी बोलते हैं इसको। यह पत्तियों को सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा को पकड़ने में मदद करता है। इस ऊर्जा का उपयोग कार्बोहाइड्रेट और जल से भोजन को संश्लेषित करने के लिए किया जाता है। चूँकि भोजन का संश्लेषण सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, इसलिए इसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड प्लस जल, इन दोनों से कार्बोहाइड्रेट बनता है पौधों के लिए, ठीक है, और ऑक्सीजन रिलीज होती है। सभी हरे पौधे, हरे शैवाल और साइनोबैक्टीरिया प्रकाश संश्लेषण कर सकते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को सामान्यतः लिखा जाता है, इक्वेशन बड़ी इंपॉर्टेंट है, पढ़ी होगी छोटी क्लासों में, six C O two plus six H two O plus सूर्य का प्रकाश, ठीक है, यानी जल चाहिए, सूर्य का प्रकाश चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, तो बनेगा क्या, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स और सिक्स ओ टू, यानी कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। आहार नली में अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है लाइपेज, और लाइपेज के अलावा पित्त रस और अग्नाशय रस। पित्त रस को बोलते हैं बाइल जूस, अग्नाशय रस को बोलते हैं पैनक्रियाटिक जूस। सी है इसका आंसर, इंपॉर्टेंट है ये। देखिए, अंगों द्वारा स्रावित पित्त रस, अग्नाशय रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पित्त रस होता है वो लिवर से स्रावित होता है, यानी यकृत से। इसमें किसी प्रकार के एंजाइम नहीं होते हैं। पित्त रस भोजन को क्षारीय बनाने और वसा अणुओं को तोड़ने में सहायता करता है। एक होता है अग्नाशय रस। अग्नाशय रस जो है वो अग्नाशय से निकलता है, यानी पेनक्रियाज से निकलता है। इसमें एमाइलेज, ट्रिप्सिन, अग्नाशय लाइपेज, न्यूक्लिएज, एमाइलेज और लाइपेज जैसे एंजाइम होते हैं। अग्नाशय रस का स्राव होता है हार्मोन स्रावी और कोलेसिस्टोकिनिन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। ठीक है, अग्नाशय रस का स्राव यानी पेनक्रियाटिक जूस का जो स्राव है वो हार्मोन स्रावी के द्वारा और कोलेसिस्टोकिनिन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। जो लाइपेज है वो वसा का पाचक एंजाइम है, और एक है टाइलिन, लार का पाचक एंजाइम है। ये सब पूछा जाता है या मैच वैच करने के लिए पूछ लेगा। ठीक है, लाइपेज हो गया वसा का पाचक एंजाइम, लार का पाचक एंजाइम हो गया टाइलिन, और जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है यानी एच सी एल भोजन के पाचन में सहायता करने के लिए मानव आमाशय में स्वाभाविक रूप से उत्पन्न होता है। आमाशय यानी स्टोमक।
तो बाइल जूस कहाँ बन रहा है? यकृत में। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल कहाँ बन रहा है? स्टोमक में यानी आमाशय में। और पेनक्रियाटिक जूस या अग्नाशय रस कहाँ बन रहा है? अग्नाशय में यानी पेनक्रियाज में। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। कौन सा जीव त्वचा से सांस लेता है? मनुष्य फेफड़ों से सांस लेता है, बंदर फेफड़ों से सांस लेता है, जो केंचुआ है वो त्वचा से सांस लेता है। बी है इसका आंसर। तो केंचुआ एक एनिलिडा जाति में पाया जाने वाला ट्यूब के आकार का कीड़ा है, किसानों का मित्र इसको बोलते हैं। मिट्टी में रहते हैं आमतौर पर और मृत कार्बनिक पदार्थों को खाते हैं, त्वचा से सांस लेते हैं। इन सभी टेस्ट का फुल टेस्ट पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके Paid Telegram Group से आपको जुड़ना होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस जलीय जंतु में गलफड़े नहीं होते? तो कुछ और होता होगा श्वसन अंग उसका, जैसे कि फेफड़े होता होगा। देखिए ऑक्टोपस, ऑक्टोपस में गलफड़े होते हैं, स्क्विड में गलफड़े होते हैं, क्लाउन फिश में गलफड़े होते हैं, व्हेल यानी एक स्तनधारी है, मैमल है, तो इसमें गलफड़े नहीं होते। ठीक है, तो स्तनधारियों, पक्षियों और सरीसृपों कैसे सांस लेते हैं? फेफड़ों से सांस लेते हैं, लंग्स से। तो वेल में होते हैं फेफड़े। बाकी गलफड़ा एक श्वसन अंग है जो अधिकांश जलीय जीवों में पाया जाता है। गलफड़े जल में घुलित ऑक्सीजन को निकाल सकते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित कर सकते हैं। एग्जाम्पल ऑक्टोपस में, स्क्विड में, क्लाउन फिश में, टेडपोल में, झींगे में, इन सभी में गलफड़े पाए जाते हैं। विभिन्न जीवों के श्वसन अंग, ये तालिका बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये हैं जीव और इधर हैं श्वसन अंग, जैसे कि कॉकरोच में श्वसन अंग है श्वास नली, केंचुए में है त्वचा से सांस लेता है केंचुआ, ऊपर था प्रश्न। वेल यानी स्तनधारी है, मैमल है, तो मैमल फेफड़ों से सांस लेते हैं। मकड़ी और बिच्छू ये फुफ्फुस से सांस लेते हैं, ठीक है, मतलब एक छोटे से फेफड़े जैसी संरचना है ये भी। फुफ्फुस या प्लेसोरी, प्लूरिसी, ठीक है, फुफ्फुस या प्लूरिसी। टैडपोल हो गया, झींगा हो गया, मछली, ये सांस लेते हैं गलफड़े से, जलीय जंतु है। अच्छा, मेढक जो है, मेढक वो पानी में भी रहता है, ठीक है, वो धरती पे भी रह सकता है वो। तो मेढक जो है त्वचा से भी सांस लेता है, फेफड़ों से भी सांस लेता है और मुख गुहा से भी सांस सांस लेता है। बाकी जो पक्षी है और जो स्तनधारी है, और सॉरी रेप्टाइल्स बोल दिया था, उभयचर, उभयचर सरीसृप रेप्टाइल है, उभयचर यानी एम्फीबियन, एम्फीबियन, मैमल और एवीज यानी पक्षी वर्ग, ये तीनों फेफड़ों से सांस लेते हैं। पक्षी कौन कौन है उसका एग्जाम्पल आएगा तो फेफड़े लगा देना। स्तनधारी कौन कौन है, बंदर है, मानव है, गाय है, ठीक है, और वेल भी है तो फेफड़ों से सांस ले रही थी। उभयचर यानी एम्फीबियन जो जल और स्थल दोनों में रहता है, जैसे कि मेढक है, जल थल में दोनों में रहेगा, जल में रहेगा त्वचा से सांस लेगा, स्थल में रहेगा, भूमि पर रहेगा, मिट्टी में रहेगा तो फेफड़ों से सांस लेगा, मुख गुहा से भी सांस लेता है ये। तो जनरल साइंस के पंद्रह प्रश्न थे, प्रैक्टिस करते रहिएगा, ठीक है। साथ साथ प्रैक्टिस स्टैटिक जीके के भी चलती रहे, करंट अफेयर्स तो अपनी हो ही रही है, ताकि इनकी भी तैयारी होती रहे। धन्यवाद।